आप लोगों में से कुछ लोगों के ऐसे कमेंट आ रहे हैं कि भाई कुछ कुछ ऑर्गेनिक के भी वीडियो चैनल पर डाला करो, और क्यों ना डाले भाई, भविष्य में हम सबको इस पर ही आना है। तो शुरुआत के लिए मैंने ट्राइको को चुना है, साथ में फंगस और बैक्टीरिया का काउंट कैसे बढ़ाए यह सब जानकारी इस वीडियो में हमने दी है। और इस वीडियो में आपको कैसे लाइफ टाइम सिर्फ कुछ पैसों में ट्रायकोडर्मा कई गुना घर पर बनाकर फसल को आप कैसे दे सकते हो, यह इस वीडियो में बताया। यह विस्तार से जानने के लिए इस वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो में हमने ट्राइको क्या है, ट्राइको फसल में काम कैसे करता है, ट्राइको कौन सी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं, ट्राइको कौन कौन से रोगों पर काम करता है, ट्राइको की कीमत कितनी है और ट्राइको का डोज कितना है, और इसके साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हो अन्ननिर्माता। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। ट्रायकोडर्मा फंगस है जो हमारे ज़मीन में भी कुछ मात्रा में पाई जाती है। ट्रायकोडर्मा लगभग 25 से 30 डिग्री सेल्सियस में अच्छे से बढ़ती है और कुछ स्पेसीज तो 40 डिग्री सेल्सियस के तापमान में भी ज़िंदा रह सकती है। ट्रायकोडर्मा जब पैकिंग किया जाता है तब उसकी कितनी संख्या उस प्रोडक्ट में है, इसे सेल काउंट कहते हैं। अभी इस अभी आप स्क्रीन पर ट्रायकोडर्मा का प्रोडक्ट देख रहे हो, उसका count two into ten raise to छः है। इसका कैलकुलेशन यदि करें तो वह 20 लाख होता है, मतलब उस प्रोडक्ट में 20 लाख ट्रायकोडर्मा है, ट्रायकोडर्मा की फंगस है। लेकिन सिर्फ हम इस प्रोडक्ट को फसल में देते हैं तो हमें रिजल्ट तुरंत नहीं दिखते, क्योंकि जहां करोड़ों की संख्या में ट्रायकोडर्मा चाहिए वहाँ लाखों में क्या होगा। इसको समझाने के लिए आपको एक बात बताना चाहता हूँ। जब हम छोटे थे तब गाय का गोबर सुबह पड़ता था तो उसके दूसरे दिन उसमें कीड़े पड़कर वह आधा कम हो जाता था। ऐसा होने का कारण उसमें फंगस बैक्टीरिया बढ़कर उसका विघटन जल्दी हो जाता था। लेकिन आज देखो गाय का गोबर सात दिन बाद भी जैसे का तैसा दिखता है। ऐसा होने का कारण हम जो पेस्टिसाइड इस्तेमाल कर रहे हैं वह हमारे ज़मीन में इन सूक्ष्मजीवों को बहुत ज़्यादा कम कर रहे हैं। अब यदि कोई जानवर सड़क पे मरता है तो जब तक वो उसे कोई उठाकर फेंक ना दे तब तक वह जानवर आपको महीनों तक जैसा का तैसा दिखाई देगा। इसका कारण भी विघटन करने वाले सूक्ष्मजीवों की कम हुई संख्या है। पहले के दिनों में दूसरे दिन से ही उसमें विघटन होना शुरू हो जाता था। मैंने जो ये बात बताई, क्या ये सच है या नहीं, comment में अपनी राय ज़रूर दे। तो ट्रायकोडर्मा के दो फार्मूलेशन आते हैं, एक लिक्विड फार्मूलेशन में और एक पाउडर फार्मूलेशन में। दोनों में रिज़ल्ट समान ही आते हैं, सिर्फ पाउडर के रिज़ल्ट थोड़े से अच्छे मिलते हैं। अब इन सूक्ष्मजीवों को मल्टीप्लाई करने की विधि आप में से कई किसानों को पहले से ही मालूम होगी, लेकिन तेज़ गति से कैसे मल्टीप्लाई करें यह मालूम नहीं होगा। तो पहले हम एक बड़े ड्रम में ट्राइकोडर्मा पाउडर 200 लीटर पानी में एक किलो डालेंगे और साथ में इस फंगस को मल्टीप्लाई करने के लिए खाना लगेगा, तो हम यहाँ गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। तीन किलो कम से कम गुड़ हमें 200 लीटर पानी के लिए इस्तेमाल करना है। बाद में उस पर अंधेरा हो ऐसा कुछ कपड़ा डालने डालना पड़ेगा, या अंधेरे कमरे में भी आप ट्राइकोडर्मा को मल्टीप्लाई कर सकते हो। इस पानी को दिन में जितनी बार मुमकिन हो एक डंडी से हिलाते रहे। छः सात दिन बाद पानी के ऊपर जितने ज़्यादा पानी के बुलबुले आएंगे उतना ही आपका ट्राइकोडर्मा मल्टीप्लाई हो चुका होगा। अगर बुलबुले नहीं आते तो समझ जाना कि ट्राइकोडर्मा मल्टीप्लाई नहीं हुआ है। अब मल्टीप्लाई होने के बाद 200 लीटर पानी में से 180 लीटर पानी आप स्प्रेइंग से या ज़मीन में से आप अपनी फसल को दे सकते हो और बचे हुए 20 लीटर पानी में हमें और 180 लीटर पानी मिलाकर फिर से आपको 3 किलो गुड़ डालना है। यहाँ आपको फिर से मार्केट में जाकर ट्राइकोडर्मा लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने जो पहले 20 लीटर पानी ड्रम में छोड़ा था ना, वह आपका ट्राइकोडर्मा ही है। और अब पहले जैसे ही हमें प्रोसीजर करते रहना है, ऐसा आप लंबे समय तक करोगे तो उसके रिज़ल्ट आपके लिए अविश्वसनीय आते रहेंगे। अब जानते हैं ट्राइकोडर्मा आखिर काम कैसे करता है। ट्राइकोडर्मा फसलों पर और ज़मीन में अपनी कॉलोनीज बनाकर रहते हैं, जिससे फसल के रोगों से तो संरक्षण मिलता ही है, साथ में कोई डिसीज़ का अटैक हो तो यह उसे आसानी से कंट्रोल कर लेते हैं। और इसी क्रिया से में जो कुछ पदार्थ बनते हैं वह फसल के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं, इसलिए तो ट्राइकोडर्मा देने पर फसल और भी ज़्यादा बढ़ने लगती है। ट्राइकोडर्मा सीड ट्रीटमेंट के लिए भी अच्छा काम करता है। ट्राइकोडर्मा अनार, अंगूर, मिर्च, टमाटर, बैंगन, तरबूज, खरबूज, प्याज, लहसुन, सोयाबीन, धान जैसी सभी फसलों में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्राइकोडर्मा जिन डिसीज़ को कंट्रोल करता है उनमें fusarium wilt, root rot, blight, damping off पे काम करता है। मैं तो कहता हूँ कि जितने भी डिसीज़ फंगस, वायरस और बैक्टीरिया की वजह से आते हैं, ये उन्हें कंट्रोल करेगा, क्योंकि फसल के जिस जगह पर कोई और डिसीज़ अटैक करता है वहाँ यही बढ़ जाता है। अटैक करने के लिए जगह तो चाहिए। तो अब आज की खास बात से पहले वीडियो को लाइक करने में कंजूसी ना दिखाए। हमारे बहुत से दर्शक हमारे वीडियो हर रोज़ देखते हैं, लेकिन उन्होंने कभी सब्सक्राइब नहीं किया है, तो भाई लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लो। यह बिल्कुल मुफ्त है, इससे आपको समय पर आपके हमारे वीडियो देखने को मिलेंगे। अब खास बात में हमने जो ट्राइकोडर्मा मल्टीप्लाई करने का तरीका बताया था, उसे आप अपने फसलों पर प्रिवेंटिव इस्तेमाल करते रहोगे तो आपका पेस्टिसाइड का खर्चा और भी कम होगा। जैसे किसी कमरे की कैपेसिटी दस आदमियों की है, वहाँ बारह आदमी नहीं रह सकते, वैसे ही यदि ट्राइकोडर्मा फसलों पर या ज़मीन में मल्टीप्लाई करके रखोगे तो फसल पर कोई और हानिकारक फंगस या बैक्टीरिया का या वायरस का भी अटैक ही नहीं हो पाएगा। आशा करता हूँ आप इस वीडियो को पसंद करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक भी करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान, जय किसान।